नमस्का दोस्तों आप सभी का स्वागत है औल एक्जाम गाइड गुरू के यूडूप चैनल पर दोस्तों लिकार आगए आपके लिए सुपर फास्ट जीके के कॉश्चन बहुत ही शांदर सेलेक्टेड कॉश्चन है आपको पता भीन चलेगा आपका वीडियो खतम हो जाए बस एक वाद आलेश छोड़ों दोसाल दोसाल आलेश छोड़ों के जवव आपकी 100 % आपकी है कोई नहीं चीन सकता आप से स्टार्ट करते हैं वीडियो को इसी के साथ पहला मानव विकासुचकांग किस अर्थ सास्त्री ने तयार किया था तो सबसे पहला मानव विकासुचकांग जो तयार किया था वो महमूद उल हकने option number B यहाँ पर इस प्रशने के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा मानव शरीर की रचना के संदर्व में antibodies होते हैं क्या तो मानव शरीर की रचना में antibodies जो होते हैं वो होते हैं प्रोटीन्स option number B प्रोटीन्स यहाँ पर सही आंसर है सहरे ब्रहम किस से संबनित है तो जो सहरे ब्रहम है वो आपका संबने से मस्तिस्क से option number C मस्तिस्क सही आंसर हो जाएगा विरंजक चून एक योगिक है उसका सूत्र क्या होता है तो विरंजक चून का सूत्र होता है आपका CAO CL2 option number C यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा विश्वम है लावार निर्मित मैदानों में निम्दलिक्रित मेंसे किस फशल की सबसे ज़्यादा करशी की जाती है तो कपास की सबसे ज़्यादा करशी होती है option number B कपास यहाँ पर इस प्रशने के लिए राइट आंसर हो जाएगा रबड किस प्राकर्टिक प्रदेश की उपज है तो रबड आपका विश्ववतिय प्रदेश की उपज है option number B विश्ववतिय प्रदेश राइट आंसर है सूरत आपके समान आउधी वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखाएं क्या कहलाती है तो सूरत आपके समान आउधी वाले इनको आईसो हेल रेखा बोला जाता है option number A राइट आंसर हो जाएगा प्रवाल विट्तियां समुद्री प्रती रूप है तो ये उश्वन कटी वंदिय वर्सा वनों की समुद्री प्रती रूप है निम्नलकित मैसे प्रात्मिक छेत्र किसे कहा जाता है तो प्रात्मिक छेत्र आपका क्रशी छेत्र को कहा जाता है option number A यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा निम्नलकित मैसे कौन संत महराष्ट से थे तो महराष्ट से संत तुकाराम जी थे option number यहाँ पर B सही answer हो जाएगा सिखों के किस गुरु का जन्म पटना साहिब में हुआ था तो यहाँ पर सही answer हो जाएगा गुरु गोविन सिंग जी का जन्म जो हुआ था वो पटना साहिब में हुआ था कमेंट करके बताईए गुरु नानक देव जी का जन्म कहाँ पर हुआ था। जाएगा वल्लवा चारे जी आजीवक संपरदाय के संस्थापक कौन थे तो आजीवक के संस्थापक थे आपके मक्खाली गौशाल जी आपका सही आंसर हो जाएगा निम्नलिकित में से किसे ने प्रति पादित किया था कि भाग्ये ही सब कुछ निरधारित करता है मनुष्य अउसमर्थ है तो ये किया गया था आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर भी आजी विक्वें डॉब यहाँ पर भी इस प्रशन के लिए राइट आंसर हो जाएगा सरहुल पर्व का संबन्ध किस राजी से है तो सरहुल पर्व आपका जारखंड से संबन्ध है option number A right answer हो जाएगा पॉंगल किस राजी का प्रमुक्ते ओहार है तो पॉंगल आपका टमिल नाडू का प्रमुक्ते ओहार है option number D यहाँ पर सही answer है वैसाखी किस राजी का प्रमुक्ते ओहार है तो वैसाखी जो है आपका वो पंजाब का है option number B पंजाब यहाँ पर इस प्रशन के लिए right answer हो जाएगा नंदी हिल्स किस सहर के निकट इस्तित है तो नंदी हिल्स जो है आपका वो मैसूर के निकट इस्तित है option number B मैसूर यहाँ पर इस प्रशनी के लिए right answer है पारसी धर्म के संस्तापक कौन थे तो पारसी धर्म के संस्तापक आपके जरूत्रुष्ट option number यहाँ पर C इस प्रशनी के लिए बिल्कुल सही answer हो जाएगा FL Tower के designer कौन थे तो FL Tower के designer थे आपके सर गुस्ताव एफिल option number A नहीं के नाम पर एफिल टावर का नाम भी रखा है option number A राइट आंसर हो जाएगा विश्व के साथ नए अजूवाँ में से एक जो है चिचेन इच्जा को सम्लित किया गया है यह कहां इस्थित है तो चिचेन इच्जा यह आपका मैक्सिको में स्थित है option number A मैक्सिको यहाँ पर इस पशनी के लिए right answer है निम्दलिक्षण में से किसे विश्व कला संग्रहों का भंडार कहा जाता है तो विश्व कला संग्रहों का भंडार सालार जंग संग्रहाले को option number यहाँ पर भी सही answer है भारती सर्विक्षण निम्द मैं से किसके अधीनस्त है तो भारती सर्विक्षण विवाग आपका ग्रह मंत्र आले के अंतर गताता है option number B comment करके ग्रह मंत्री का नाम बताओ अभी ग्रह मंत्री कौन है उनका नाम बताओ फड़ावट कमेंट करके देखतें कितने लोगों को पता है ग्रह मंत्री का नाम एशियाटिक के सोसाइटी ओफ बंगाल के संस्थापक कौन थे तो इसके संस्थापक थे आपके सर विलियम जोन्स option number B यहाँ पर सही answer हो जाएगा सर विलियम जोन्स अगला question दूरदशन द्वारा प्रायोजित प्रथम धारावाहिक कौन सा था तो सबसे पहले प्रायोजित हो आथा हम लोग option number A हम लोग यहाँ पर इस प्रशन के लिए सही answer हो जाएगा अगला question देखिए यह आपकी स्क्रीन पर साची का महान इस्तूप जो है वो किस राज्य में है तो साची का इस्तूप है मद्ध प्रदेश में चलिए तो मद्ध प्रदेश के CM का नाम comment box में comment करके बताईए मद्ध प्रदेश में CM कौन है comment जरू करिएगा अगला question है चितोर दुर्ग में विजय इस्तंब किस ने बनवाए था चितोर दुर्ग में विजय इस्तंब बनाए था राणा कुम्भा जी ने option number C राणा कुम्भा जी right answer है अंतरिक्ष में सरवादिक प्रवास करने वाली महिला अंतरिक्ष यात्री कौन थी तो यहां पर सही answer हो जाएगा सुनीता विलियम्स option number B यह सरवादिक प्रवास करने वाली महिला है option number B right answer है शेर शाह का प्रमुख प्रतिदवंदी कौन था तो शेर शाह का प्रमुख प्रतिदवंदी आपका हुमायू था option number B हुमायू right answer हो जाएगा इस प्रशन के लिए अगला कोशन देखिए निम्दर के तमें से कौन सा राज भारत पाकिस्तान की सीमा के पास इस्थत है तो भारत पाकिस्तान की सीमा के पास यहाँ पर जो ऑप्शन देगा है राजस्तान इस्थत है ऑप्शन नमज सी राजस्तान बिलकुल सही आंसर हो जा बढ़ते हैं अगले कॉशन की तरफ इसमें पूछा गया है आपसे तत्व बोधनी सभा के संस्थापक कौन थे तो तत्व बोधनी सभा के संस्थापक आपके देविंद्र नाथ टैगोर जी थे अगला कॉशन दिखते हैं वेद समाज के संस्थापक का नाम बताईए तो वेद समाज के संस्थापक आपके केश्री घरालू नाइडू जी है ऑप्शन अबसी यहाँ पर इस प्रशन के लिए राइट आंसर है खुदाई खिदमतगार के संस्थापक का नाम बताईए तो खुदाई खिदमतगार संस्थापक के नाम है अब्दुल गफार खान option number C यहाँ पर प्रशने के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा momentan anglo oriental college अलिगड के संस्थापक कौन थे तो इस college के संस्थापक ते सर सेद एहमत खा option number B यहाँ पर इस प्रशने के लिए राइट आंसर हो जाएगा विश्व में कुल गणना उत्पादग का कितना हिस्सा केवल ब्राजील दौर उत्पादग किया जाता है option number D यहाँ पर अजाद सत्रू राइट आंसर है राजा राम मोहन राय किस से संबनित नहीं थे तो राजा राम मोहन राय पहले इस पढ़ लेतने किस किस से संबनित थे तो विद्वा पुनर विवा से अंग्रेजी शिक्षा से और सती प्रता से इन सबी से संबनित थे और आपके संस्कृत शिक्षा से संबनित नहीं थे किसने असायोग आंदोलन के दोरान कपड़ों का जलाया जाना एक निश्टुर बरबादी बताय था तो ये बताया गया था यहाँ पर जो options दे गए है रविंद्र नाट टैगोर जी option number यहाँ पर डी इस प्रशने के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा एरन अभीलेक का संबन्द किस सशाशक से है तो एरन अभीलेक जो है वो संबन्द थे आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा अब भानुगुप्त से option number D भानुगुप्त यहाँ पर इस प्रशने के लिए सही आंसर हो जाएगा हितोप देश के लिखक कौन है तो हितोप देश के लिखक है आपके नारान पंडिजी option number C नारान पंडिजी राइट आंसर हो जाएगा इस प्रशने के लिए नाट्य सास्त्र, सास्त्र की रचना किसे ने की थी? तो नाट्य सास्त्र की रचना की थी? भरत मुनी जी ने, option number यहाँ पर C सही आंसर हो जाएगा, बहुत ही important question है, यह आपके exam में आपको आगे मिल सकता है अगला question देखिए, आदोनिक मानों के हाल का पूरवच कौन है? तो आदोनिक मानों के हाल का पूरवच क्रो मैगनन मनुश्य है, option number यहाँ पर B सही आंसर हो जाएगा, गुप्तवश के किस शाशक ने सरप्थम महाधी राज की उपाधी धान की थी? तो सबसे पहले महाधी रा यहाँ पर C इस प्रशन के लिए सही आंसर हो जाएगा, नौवा मंडल, आकाश का सबसे चमकदार तारा कौन सा है? तो सीरियस आकाश का सबसे चमकदार तारा है, option number यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, चीन और जापान इस दोनों के लिए लड़ते हैं, option number C यहाँ पर सही आ देश शरवादिक घना बसा हुआ है, तो सरवादिक घना बसा हुआ है आपका, बांगलादेश option number यहाँ पर बांगलादेश D सही आंसर है, विश्व में, विश्व के सीत मरस्तलों को अन्य किस नाम से जाना जाता है, तो टुंडरा प्रदेश कहा जाता है, सीत मरस्तलों को option number B, तुंडरा यहाँ पर इस प्रशने के लिए right answer है, अल अजीजिया सहारा मरस्तल में से थे option number B से आंसर है, विश्व में किस महाधीप में आदेम जातियों की सरवादिक जनसंख्या पाई जाती है, तो आदेम जातियों की सरवादिक जनसंख्या अफरीका में पाई जात महासागर की प्रवाल भित्ती है, तो प्रवाल भित्ती प्रशांत महासागर की प्रवाल भित्ती प्रशांत महासागर की प्रवाल भित्ती है, option number B, प्रशांत महासागर right answer है, मालतस के अनुसार जनसंख्या कितने वर्षों में दुगनी हो जाती है, तो जनसंख्या 25 सब्सें तरा आउच्छी पर्वत चोटी सब्सें से उच्छी पर्वन और ऌर एक यहां पर सही आंश्थ हो जाएगा नंदा देवी जीव मन्डल किस राज्य में पढ़ता है तो नंदा देवी पढ़ता है आपका तरह इंड यहां है जम्मु काशमीर की राजधानी श्रीद गर किस नधी के तर पर ह्परश्च जन्म Карव Cayosa पर ऑप्शे नमबर एंपर भारत पाकिस्तान युआँ अँदार मोसं में उगाई जाने वाली फसल है तो जायद मौसम में तर्बूज उगाया जाता है ऑप्शन नमर तर्बूज राइट आंसर हो जाएगा पनियान तथा इरूला जंजातियां किस राज्य में निवास करती है तो ये पनियान और इरूला ये केरल में निवास करती है ऑप्शन नमर सी केरल यहां पर अब सागर में गिरने वाली नदी है आपकी माही आपशन मेसी माही नदी यहाँ पर राइट आनसर है भारत का सबसे वड़ा गणना ots Essa Hij चाखर औपशन नदी को बिहारका शोग कहा जाता है सबसे नदी को ब्रमबी नदीर कोशी नदी नदीर आनसर है दक्षि पूरा नहीं लिखा वैली ओफ फ्लावर या फूलों की घाटी आपकी उत्राखंड में आप्शन नमर यह उत्राखंड राइट आंसर हो जाएगा सलाल जल विद्धुत परियोजना किसे राजे में है तो सलाल जल विद्धुत परियोजना आपकी जम्मू काश्मीर में है ऑप्शन नमर भी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा यदि कोई वस्तु की विशेश अवस्ता के काण उसमें कारे करने की जो छमता होती है उसे उस वस्तु की क्या कहेंगे तो उसको कहेंगे यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा इस्थतिज उर्जा यहाँ पर option number आपका C इस प्रशने के लिए सही आंसर हो जाएगा वह स्रोथ जिसमें पाठली पुत्र के प्रशाशन का अवर्णन उपलब्द है वह कौन सा है तो वह स्रोथ है आपका इंडिका option number C इंडिका यहाँ पर right answer हो जाएगा उस छितर की पहचान करे जहाँ से यूरोप वाशियों को सर्वत्तम सोरा और अफीम प्राप्त होता था तो बिहार से सबस्जान अच्छा सोरा अफीम प्राप्त होता था के शाशन काल में व्राथा प्रमुक संभाजी की हत्या कर दी गई थी तो संभाजी की हत्ता जो कर दी गई थी औरंग जेव के सेशन काल में option number A right answer हो जाएगा चैतन्य महापुरुष किस संप्रदाय से जोड़े हैं तो चैतन्य महाप्रभू ये गौणी ये संप्रदाय से जोड़े हैं option number A यहाँ पर right answer हो जाएगा महमूद बेगड़ा किस राजिका प्रसिद सुल्तान था तो महमूद बेगड़ा ये गुजरात का प्रमुक सुल्तान था option number यहाँ पर D गुजरात इस प्रशन के लिए right answer हो जाएगा काश्मीर का साशक जो काश्मीर का अकबर के नाम से जाना जाता था कौन था तो काश्मीर का अकबर जैनुल आबीदीन को कहा जाता था option number B जैनुल आबीदीन right answer है इस प्रशन के लिए निम्दिलकरत में से कौन? फरायजी विद्रो़ का नेत था तो फरायजी विद्रो़ का नेता दादु मिया AN ऐप्शन नमबर A यहाँ पर इस पशने के लिए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा निम्दिलकरत में से कौन से शहर? चोल राजाओं की राजधानी था तो चोल राजाओं की राजधानी था तंज़ोर option number यहाँ पर इस प्रशनी के लिए बिल्कोल सही आंसर है वह पुर्तगाली कौन था जिसने गोवा पर अधिकार किया था तो गोवा पर अधिकार किया था अलफांजो डी अलभुकरक ने option number A अलफांजो डी अलभुकरक राइट आंसर हो जाएगा इस प्रशनी के लिए comment करके बताईए पुर्तगाली गोवा से कब गए गोवा को आजादी कम मिली कब पुर्तगाली लोग गोवा से चली गए थे पंजाद के राया रंजीत सिंग की राजधानी कहां थी तो रंजीत सिंग की राजधानी थी लाहोर option number डी लाहोर यहाँ पर इस प्रशनी के लिए राइट आंसर हो जाएगा भारत में ब्रिटिस भूर आजस्त्व प्रणाली का निम लिकित में सिंग किस ने अधिकल लाब प्राप्त किया तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा जमीदारों ने option number यहाँ पर C जमीदार विल्कुल राइट आंसर हो जाएगा निम लिकित में सिंग किस पदार्थ का प्रयोग हडपा काल की मुद्राओं के निर्मान के रूप में किया गया है तो हडपा काल की मुद्राओं का निर्मान किया गया है आपका टैरा कुटा option number ए इस प्रशन के लिए राइट आंसर हो जाएगा प्लासी के लड़ाई में अंग्रेजी सेना का निर्त तो किस ने किया तो प्लासी के लड़ाई में अंग्रेजी सेना का निर्त तो रॉबर्ट कलाईव ने किया है option number ए रॉबर्ट कलाईव यहाँ पर राइट आंसर है तो अंग्रेजों का सरवादिक विरोध किया था मराठाउन है आप्शन नमबर भी मराठा यहाँ पर इस प्रशने के लिए राइट आंसर हो जाएगा भारती सेवल सेवा में चुने गए पहले भारती का नाम क्या था तो सबसे पहले भारती थे सतेंद्र नाठ टैगूर ऑप्शन नमबर सी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा इस प्रशने के लिए निम्दल कित में से वह गयक्ति कौन है जिसका नाम देवान पियादर्शी भी था तो देवान पियादर्शी कहा जाता था मौरिस समराठ अशोक को देवान पियादर्शी देवान पियादर्शी बहुत सारे इनके नाम थे भारत में चिस्ती सिलसले को किसने इस्थापित किया था तो चिस्ती सिलसले को शेक मोहिद्दीन चिस्ती option number यहाँ पर भी इस प्रशनी के लिए बिल्कुल right answer हो जाएगा वह सूफी संत कौन था जो यह मानता था कि भक्ती संगीत ईश्वर के निकट पहुँचने का मार्ग है तो यह मानते थे मोहिद्दीन चिस्ती option number यहाँ पर सही answer हो जाएगा इसे प्रशने के लिए सुफी जंत खौजा मोहिद्दीन चिस्ती किसके साषन काल में राइस्थान आये थे तो यह आये थे आपके यहाँ पर सही answer हो जाएगा प्रत्वी राज चोहान option number A के साशनकाल में मोई दिन चिस्ती राइस्थान आये थे भारती इतिहास में बाजार अनियमों मूल अनियंतर पद्रती की सुरुवात किस ने की थी तो बाजार अनियमों और मूल अनियंतर पद्रती की सुरुवात की थी अलाउद इन खिल जी ने option number C यहाँ पर सही आँज़ उज़्ड हो जाएगा राज्य संबंदों में उमेला के दिखल का विरूद किस सुल्तान नहीं किया था तो उमेला के दिखल का विरूद किया था allowed इन खिल जी ने option number B allowed इन खिल जी इस प्रशनी के लिए राइट आंसर हो जाएगा पुर्षों की बैडमिंटन प्रतियोगता है तो पुर्षों की बैडमिंटन प्रतियोगता थौमस कप है option number B थौमस कप यहाँ पर इस प्रशन के लिए राइट आंसर हो जाएगा अगला कोशन देखिए बहमनी राजाओं की राजधानी क्या थी तो बहमनी राजाओं की राजधानी आपकी गुलवर्गा थी option number B गुलवर्गा राइट आंसर हो जाएगा किस सुल्तान ने अपनी आत्मकथा लिखी तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा फिरोज तुकलक ने आपनी आत्मकथा लिखी option number C यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए यादा उसमराटों की राजधानी कहाँ पर थी तो यादा उसमराटों की राजधानी देवगिरी थी option number C देवगिरी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा देश में जो है सूती वस्त्र एवाँ मशीनरी का सरवाधिक निर्यात निमलिकित में से किस बंदरगा से होता है तो इसका आपका सरवाधिक जो निर्यात होता है वो होता है आपका मुंबई बंदरगा से option number A मुंबई बंदरगा right answer हो जाएगा इस प्रिशने के लिए अगला question देखिए एक म मिश्रन से अलग किया जा सकता है तो आपका उर्दो पातन विदी से आप iodine को potassium chloride और iodine के मिश्रन को अलग कर सकते हैं बोरोन क्या हो है तो बोरोन जो है आपकी in message options दिएगा है इसमें से उपधातू कहलाती है option number D उपधातू यहाँ पर right answer हो जाएगा इस प्रिशने के आपकी अनु संख्या और अनु भार एक समान है तो अनु संख्या और अनु भार आपकी hydrogen की एक समान है option number A right answer है Maleria की दवा निम्द लिखित मेंसे किस से निकाली जाती है तो Maleria की दवा निकाली जाती है आपकी सिनकोला के पौधे से option number B यहाँ पर right answer हो जाएगा निम्द लिखित मेंसे कौन सा रोग वारस से नहीं होता तो यहाँ पर आपकar आपका जो options दिया गा है उसमें से आपका टाइफाई ड्रोग जो है वो वायरस से नहीं होता option number C इस प्रशने के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा washing machine में भीगे कपड़ों में जल को निचोड़ने में किस तकनीका प्रयोग होता है तो जल को निचोड़ने में जो तकनीकी उस होती है वो होती अपके इंद्रनवल option number यहाँ पर C इस प्रशने के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा boil का नियम द्रव की किस अवस्था से संबन्ध है तो boil का नियम द्रव की गैसी अवस्थाओं से संबन्ध है option number यहाँ पर C सही आंसर हो जाएगा गैसी आवस्था वर्तमान में शार्क संगथन में कितने सदस्य है तो वर्तमान में आपके सार्क संगथन में टोटल औरorta सदस्य है option number C. 8 सदस्य से राइट आंसर हो जाएगा इस प्रशने के लिए अगला कोशन देखिये पानी के खारेपन का कारण किसका घुलनशी लवण है अच्छा आपको बता दें कि जो आठ सदसे है आठ वा सदसे कौन सामिल हुआ है तो अभी अफगानिस्तान आपका लाश्ट में सामिल हुआ है ठीक है पानी के खारेपन का कारण किसका घुलनशी लवण होता है तो पानी का खारेपन का कारण कैलशियम और मैगनीशियम के लवण होते हैं option number D यहाँ पर right answer हो जाएगा H5N1 नामक वाइरस पैदा करता है तो यह word flu पैदा करता है option number C यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा word flu गाय के दूद में किस विटमिन की प्रचोटता होती है तो गाय के दूद में आपका विटमिन पाए जाता है option number यहाँ पर B इस प्रशन के लिए बिलकुल सही आंसर हो जाएगा अगला question देखिए वह ताप मान जिस पर किसी चुम्बक का चुम्बकत्व कम होने लगता है उसको क्या कहेंगे तो उसको कहेंगे क्यूरी ताप मान यहाँ पर option number C क्यूरी ताप मान इस प्रशन के लिए राइट आंसर है निम्लकितम से क्या रक्त के संचलन में मदद करता है तो रक्त के संचलन में मदद करता है आपको lymphocytes option बड़ी यहाँ पर lymphocytes सही आंसर हो जाएगा इस प्रशन के लिए निम्लकितम से कौन सा तत्तों पौधों में पानी और कैल्शियम का आउस्टोशन बढ़ाता है तो पानी और जो है पानी और कैल्शियम का आउस्टोशन बढ़ाने का कि जो काम होता है यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका बोरोन option नमबर भी बोरोन यहाँ पर इस प्रशन के लिए सही आंसर है निम्लकितम से क्या एक बड़ी spectrum antibiotic है तो यहाँ पर जो options दिए गए है उसमें से आपका ampicillin एक बड़ी spectrum antibiotic है हमारी हड़ी और दात आम तोर पर किसके बने होते हैं तो हड़ी और दात आम तोर पर ट्राई कैल्सियम फार्स्वेट के बने होते हैं option नमबर यहाँ पर एस सही आंसर हो जाएगा नमलगतमसे किस बिमारी से पुर्शों की तुलना में महिलाएं आसानी से प्रभावित होती हैं यहाँ पर आपका सही आंसर है exam में इसका आंसर दिया हार्ड अटेक लेकिन हार्ड अटेक मेरे साब से पुर्शों को ज़्यादा होता है महिलाओं को कम पूरसों की तुलना में महिलाएं नहीं महिलाओं की तुलना में पूरस अधिक प्रभावित होते हैं हार्ड अटेक से याद रखना पेड के तने पेड के एक तने की अनुपस्त काट में 50 चल्ले है पेड के आईू कितनी है तो 50-60 मतलब 50 वर्ष इसकी आयो हो जाएगी Option number D यहांपर सरी answer हो जाएगा मक्का का परागन किसके द्वारा होता है तो मक्का का परागन होता है हवा द्वारा एर ठीक है Option number यहांपर C हवा द्वारा सरी answer हो जाएगा जन्तुअ में enzyme system नहीं है जो उन्हें किसके द्वारा उजा का प्रियुक करने में सक्षम बनाता है तो उनको वसा द्वारा उजा का प्रियुक करने में सक्षम बनाता है ये enzyme system नहीं है प्याज किसका एक परिवतित रूप है तो प्याज आपका तने का एक परिवतित रूप है option number भी तना यहाँ पर right answer हो जाएगा निम्द लेकित में से किसके जाचने के लिए ELISA test किया जाता है तो ELISA test होता है आपका AIDS के लिए option number यहाँ पर सही answer हो जाएगा निम्द लेकित में से किसकी कुछ अंक्रिया के काण मानव शरीर में mixodema होता है तो मानव शरीर में mixodema यहाँ पर इस परशने के लिए आपका सही answer हो जाएगा आउट्यू गृंथी option number यहाँ पर सही answer हो जाएगा वायू प्रदुश्वकों का विश्वस्वस्वस्वनिय संक्य तक क्या है आज को अधिक ताप पर गर्म करोगे तो वो हर एक अलरका दिखाई देगा option number यह राइट answer हो जाएगा आपके लिए surprise caution है मानव शरीर रचना के संदर्व में antibodies होते हैं क्या आपको दो option दे रहा हूँ दो में से एक सही है comment करके बताईए लगबग कितने caution वने ये भी बताईए वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों को भेज दीजिए चैनल पर पहली वार आए हो पूरा वीडियो देखा है ऐसे ही caution पढ़ने है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना सब्सक्राइब जरूर कर लेना अपने आप आपको स्क्रीन पर वीडियो दिखने लगेंगे आप स्क्रॉल करोगे आपको स्क्रीन पर वीडियो आने लगेंगे बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आपका लेन शुब हो बहुत बहुत धन्यवाद